दोस्तो बाज को पृत्वी का स्रेष्ट शिकारी माना जाता है। बाज का ताकतवर शरीर, तेज रफ्तार, नुकेले पंजे और चोंच इसे अलग ही कुशलता देते हैं। बाज धर्ती पर पानी में यहां तक की हवा में भी शिकार करने का मादा रखता है। दुनिया भर मे बाजों की 68 उप परजातिया फैली हुई है। वैसे तो यह सब की सब परजातिया बेहद ही कुशल हैं। लेकिन इन में से भी कुछ औरों से बहतर हैं। तो चलिए आज के वीडियो में बाजों की सबसे शांदार इन ताकतवर परजातियों के बारे में ही जानते हैं। उरोप और एशिया में पाए जाने वाले सबाज के पंखों का फैलाव सबसे अधिक होता है। यह जालता समुदरी इलाकों के आसपासी रहना पसंद करते हैं। और मचलिया इनका सबसे परमुक शिकार है। इन्हें नारवे के ठंडे तटो पर बड़ी संख्या में देखा करते हैं माना जाता है कि एक वाइट टेल्ड सी इगल का इलाका सो किलोमेटर से भी अधिक बड़ा हो सकता है शिकार करने के साथ साथ इस बाज को अन्य शिकारी जीवों से शिकार छीन लेने के लिए भी जाना जाता है जर्मनी की सेना की वर्दी पर इस बाज की ही तस्विर हुई है और ये बाज जर्मनी का राष्ट्रिय पक्षी भी है अफ्रीकन क्राउंड इगल जैसा की नाम से ही पता चल जाता है कि इस बाज के सर के ऊपरी पंक किसी मुकुट के समान दिखाई पड़ते हैं ये मुकुट जैसे बाल अफ्रीकन क्राउंड इगल की शान में चा काफी तेज गती से उड़ने वाला बाज है ये बड़ी ही आसानी से 160 किलोमीटर प्रति घंटे के रफतार हांसिल कर लेते हैं च्छै फीट पंखों के फैलाव के साथ इस बाज का वजन 4 किलो के आसपास हो जाता है बलैक इगल दोस्तों काले रंग का ये बाज भारत सहीद कुक्खे तोर पर करता है साथी ये हौँ में उड़ते चमगा दरों को भी पकड़ लेता है काले बाज पर्वतों पर टेहन्यों के मदद से बहुत बड़ा गुसला बनाते हैं इनका गुसला इतना बड़ा होता है कि इसमें एक बड़ा इनसान भी आसानी से बैठ सकता है किलो तक भारी हो जाने वाला और साड़े छे फिट पंकों के फैलाव के साथ ये बाज बेहद ही ताकतवर शिकारी है मार्शल एगल अफरीका के सहरा मुरस्तल के आसपास पाया जाता है आज इस बाज की परजाती लुप्त होने के कगार पर खड़ी है क्योंकि अफरीका में इस बाज को कोई पसंद नहीं करता यहां के लोग मार्शल एगल को देखते ही गोली मार देते हैं जिसकी वज़य है इस बाज का कुशल शिकारी होना ये बाज लोगों के पालतू जानूरों तक को जपटकर मार डालता है किसानों द्वारा छोटे गाएं के बच्छडे माना जाता है कि मार्शल एगल 250 किलो मेंटर प्रति घंटे की तेज रफ्तार से जपटकर किसी इनसान की हड़ी भी तोड सकता है बाल्ड एगल उत्री अमेरिका में पाया जाने वाला बाल्ड एगल बाल्ड अर्थार्थ गंजा नहीं होता बलकि गहरे भूरे रंके बाज क सरके बाल चिपके हुए यों सफेद रंके होते हैं जिस वज़े से ही इसे अपना ये नाम मिला हुआ है सरके सासाथ बाल्ड एगल की पूछ भी सफेद होती है ये बाज बेहर ही खुबसूरत दिखाई पड़ता है बाल्ड एगल को फिश इगल भी कहा जाता है क्योंकि इस बाल्ड एगल अमेरिका का राष्ट्री अपक्षी है बाल्ड एगल दस हजार फिट की उचाई तक उड़ सकते हैं और ये काफी ठंडी जलवायों में भी अपना बसेरा बना लेते हैं मोटी लकडियों की मदद से बाल्ड एगल अपना घोसला बनाते हैं ये देखा गया है कि इनके द्वारब घोसले में इकटी की गई लकडियों का वजन एक टन यानि एक हजार किलो तक भी हो जाता है। में उड़ सकता है वही इस बाज का खुद का वजन 6-8 किलो ही होता है यानि ये अपने वजन से अधिक भारी वस्तु को उठाकर उड़ने में सक्षम है। करते हैं और इनके सर के पास मोजूद पंक खड़े होते हुए आसपास फैली आवाजों को सीधे इस बाज के कानों तक पहुचाने में सहायक हैं जिसकान ये पक्षी बेहत दूर की आवाजों को भी सुन लेता है। अन्य पक्षों की तरह हार्पी इगल हर वर्ष परजनन नहीं करते आमतोर पर तीन वर्षों में एक बार ही हार्पी इगल मिलन करते हैं और अंडे देते हैं। ये पक्षी पनामा और वेनजुएला समेत कई दक्षिनी अमेरिकी देशों का राष्ट्रे पक्षी भी है। गोल्डन इगल सुनहरे रंके इस बाज को पहाड़ी बक्रियों का शिकार कर लेने की क्षमता के कार्ण सबसे अधिक ख्याती मिली है। ये ताकत और पक्षी बक्री के उपर इतनी तेजी से गिरता है कि संतुलन खराब हो जाने के कार्ण बेचारी बक्री परवत से नीचे आ गिरती है। वहीं यदि बक्री थोड़े चोटे आकार की हो तो गोल्डन इगल बक्री को पकड़ कर आसमान की उचाई पर ले जाकर छोड़ देता है। लेकिन हर बार अंडे देने का समय आने से पहले नर और मादा दोनों बाज मिलकर अपने गोंसले को बढ़ा करते रहते हैं। गोल्डन इगल में नर मादा का साथ बहतरीन होता है। ये हमेशा एक तूसरे का साथ देते हैं। जब मादा अंडो को से रही होती है तब नर बाज मादा के लिए लगातार भोजन का प्रबंद करता रहता है। स्टेलर सी इगल दोस्तों दुनिया के सबसे दूरला पक्षों में शामिल होने वाला ये बाज रूस के काफी दुर्गम इलाकों में पाया जाता है। कभी कबार इसे जापान और आसपास के देशों में भी देखा जा सकता है। ये बाज अपने नजरों को एक ही वस्तों पर भी जमा सकता है। ये बाज अकेला रहना पसंद करता है और अकेला ही शिकार करता है। आम तोर पर एक स्टेलर सी इगल के इलाके में दूर दूर तक कोई दूसरा स्टेलर सी इगल दिखाई नहीं देता। किन्तु ठंडी के दिनों में खाने की कमी होने पर ये मजबूरी वर्ष्ट मिलकर शिकार करते हुए भी देखे गए हैं। फिलिपाइन इगल जैसा कि नाम से ही पता चल जाता है कि 7 फिट पंको के फैलाव के साथ 8 किलो तक भारी हो जाने वाला फिलिपाइन इगल केवल फिलिपिन्स में ही पाया जाता है। ये बाज सर से लेकर पूछ तक 3 फिट लंबा होता है इसलिए इसे धरती का सबसे बड़ा बाज भी कहा जा सकता है। ये बाज जितना खतरनाक है उतना ही खुबसूरत भी है। सरके बाल फिलिपाइन इगल को सुन्दर रूप प्रदान करते हैं किन्तु आज इस बाज की परजाती बेहद ही जादा संकट में है। माना जाता है कि फिलिपिन्स में ये बाज 500 से भी कम की संख्या में बचे हुए हैं और सरंक्षित होने के बावजूद भी इनकी संख्या तेजी से गिर रही है। और यदि जोडे में से किसी एक की मिर्ट्व हो जाती है तो दूसरा साती अकेले ही रहकर अपना जीवन बिता देता है। दोस्तों जीव जगत में पक्षी बहुत ही विशेस थान रखते हैं और पक्षी जगत में बाज बहुत विशेस हैं। बाज ना सिर्फ ताकत वर पक्षी है बलकि एक कुशल हत्यारों और लड़ने की ख्षमता का भी मालिक है। यही वज़े है कि दुनिया भर के देशों में बाज को ताकत और समर्था का परतीक माना जाता है। वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।